महा समुन में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला जिसमें एक कार अन्यन्तित होकर पेड़ से तक्रा गई इस हादसे में कार सवार दो लोगों की मोके पर ही मोध हो गई जबकि एक गंभी रूप से घैल हो गया है जिसको इलाज के लिए अस्पताल में भरती करवाया गया गटना महा समुन जिले के खलारी थाना इलाके का है जहां राशनों गाउं सिनिमा लाइन भाइसा मार्किटिंग के संचालक और युगांतर स्कूल के चेर्मेन गौतम भनसाली वो उनके छोटे भाई सुशील भनसाली खरियार रोड जा रहे थे तब ही महा समुन के पास उनकी कार हाथसे का शिकार हो गई जिसमें दोनों की मौत हो गई है जानकारी के अनुसार कार में सवार होकर तीन लोग राशनों गाउं से खरियार की और जा रहे थे इसे दुरान नेशनल हाईवे 353 में कोस रंगी मोड के पास चालक ने कार से नियंतरन खो दिया और कार सीधे सड़क की नारे लगे पेड़ से टकरा गई हाथसे में कार के सामने के हिस्से के परखचे उड़ गए है इस दरदनाक सरक हाथसे में गौतम भनसाली और सुशीर भनसाली की मोड हो गई वहीं चालक दिनेश साहू गंभी रूप से घायल है जिसे एक नीजी हॉस्पिटल में भरती करवाया गया है जहाँ इलाज चल रहा है गटना के बाद खलारी पुलिस मोके पर पहुंचकर मामले की जांच कर रही है देखें चत्रिस गड़ से समाधा था प्रणे अंगरवाल की एक खास रिपोर्ट ऐसी ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हन्यवाद